नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूँ बहुत ही कमाल के कंटेंट के बारे में। दोस्तों यहाँ पे GST notice form DRC zero one issue हुआ है और ये नोटिस फॉर्म 26AS के बेसिस पे हुआ है। 50 लाख तक की पेनल्टी और डिमांड लगा दिया है। हाँ जी दोस्तों, टैक्स और इंटरेस्ट 50 लाख तक की डिमांड रेज कर दी है यहाँ पे 26AS के डिफरेंस के वजह से। देख सकते हैं ये जो केस है, इस केस में 26AS के अंदर बताया कि भाई 26AS के अंदर आपने जो टर्नओवर दिखा रखी है और जीएसटी में जो टर्नओवर दिखा रखी है उसके बीच डिफरेंस के बीच यहाँ पे आ, उसकी वजह से यहाँ पे डिमांड बनी है। तो आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे 26AS के बेसिस पे भी अब जीएसटी में नोटिस आ रहा है और डिमांड रेज कर रही है। इस तरह के केसेस में आपको क्या करना चाहिए, कैसे रिप्लाई देना चाहिए या भविष्य में आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, बहुत कुछ समझने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। सो दोस्तों देख सकते हैं ये जो नोटिस आया है टैक्स पेयर को, यहाँ बोलते हैं 19-20 के लिए नोटिस है। यहाँ बोलते हैं कि जो आपने G S T three B और आर वन में टर्नओवर दिखाई, ठीक है, G S T R one और थ्री बी में बेसिकली इसने अपनी टर्नओवर जीरो दिखाई है, और लेकिन जो टी डी एस का फॉर्म है फॉर्म 26AS, उसके अंदर जो टर्नओवर दिखाया गया है उससे वो मैच नहीं हो रहा, उसके बीच डिफरेंट है, डिफरेंस है, ठीक है। आपने रिटर्न में तो टर्नओवर जीरो दिखा दी, लेकिन 26AS में टर्नओवर आ रही है, तो 26AS के बेसिस पे उन्होंने टर्नओवर को डिक्लेयर कर दिया कि भाई टर्नओवर ये है 26AS के बेसिस पे, और उसके हिसाब से इसके ऊपर लाइबिलिटी ये बनती है। ये देखते हैं, ये टैक्स की लाइबिलिटी बना दी, फिर इंटरेस्ट, फिर उसके बाद पेनल्टी लगा दी, ठीक है। तो जो टोटल लाइबिलिटी बना दी है 50 लाख तक की लाइबिलिटी इसके ऊपर बना दी है इन्होंने, ठीक है। 26AS के बेसिस पे ये बनाया है। और मैं आपको दिखाता हूँ, देखो रिटर्नों के अंदर इसने जीरो वैल्यू दिखाई है, मतलब कुछ दिखाया है नहीं, नील की रिटर्न फाइल कर दी है जीरो जीरो वाली, और 26AS में टर्नओवर आ रही है। देख सकते हैं 26AS के अंदर यहाँ पे इनकी सेल्स आ रही है, 194C कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये सेल्स है, देख सकते हैं ये सेल्स है, और इन्होंने रिटर्न या नील की फाइल कर दी, जबकि इनको GST Return में वैल्यूज़ दिखानी थी। और मैं आपको बता दूं केस क्या है, एक्चुअली ये है ट्रांसपोर्टर, ठीक है, ट्रांसपोर्ट सर्विस मतलब बेसिकली जीटीए की सर्विस देता है, और जीटीए सर्विस एग्जाम्प्ट होता है जीएसटी के अंदर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जीरो की रिटर्न फाइल करेंगे, जीएसटी आर वन और जीएसटी थ्री बी के अंदर एग्जाम सप्लाई में दिखाएंगे उसको, ठीक है। लेकिन इन्होंने जीएसटी आर थ्री बी में इसको डिक्लेयर नहीं किया या आर वन में डिक्लेयर नहीं किया, लेकिन 26AS में आ रही है वो वैल्यू, उसकी वजह से यहाँ डिफरेंस बन रहा है। और यहाँ पे इनके पास नोटिस आया है कि भाई 26AS के अंदर तो इतनी टर्नओवर आ रही है, आपने अपनी GST Return में नहीं दिखाया, तो उसकी वजह से यहाँ पे डिफरेंस बन रहा है, जबकि इनको GST Return में चाहिए था। अगर आपने भी इस तरह से गलती कर रखी है तो आप GSTR 9 में दिखा लेना। अगर GSTR 9 फाइल नहीं करी है आपने, मान लो आर वन और थ्री बी में कुछ दिखाया है नहीं, अगर जीटीए की सर्विस दे रहा है तो आप GSTR 9 में दिखा लेना। इन्होंने GSTR 9 में भी नहीं दिखाया। अब 19-20 की अगर GSTR 9 फाइल करने जा रहे हो तो हैवी पेनल्टी लग रही है, तो उस ईयर की अगर 9 फाइल करते 9 में भी दिखा लेते तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन 9 में भी नहीं दिखाया। तो आप क्या करना, अगर आर वन और थ्री बी में ज़ीरो दिखा देते हो वैल्यू जीटीए की, तो 9 में ज़रूर दिखा देना उसको, ताकि आपके पास एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होगा, एक ग्राउंड होगा, आप बता सकते हो कि भाई मेरी जीटीए की सर्विस है और ये एग्जाम्प्ट है। यहाँ पे सामने वाला पर्सन रिसिपेंट जो है आरसीएम बेसिस पे जीएसटी पे करेगा। इनके केस में भी यही है, सामने वाला जो रिसिपेंट है वो आरसीएम बेसिस पे जीएसटी पे कर रहा है, इनके ऊपर जीएसटी की लायबिलिटी नहीं आ रही है, एग्जाम सप्लाई है, लेकिन इन्होंने GST Return के अंदर GSTR 1, GSTR 3B में नहीं दिखाया, ना ही GSTR 9 में दिखाया, इसकी वजह से इनके ऊपर डिमांड बन गई है। इस तरह के केसेस में क्या होगा आप बता सकते हैं, जीएसटी लॉ के अकॉर्डिंग जीटीए सर्विस एग्जाम्प्ट होता है और इनके ऊपर कोई भी टैक्स लायबिलिटी नहीं बनेगी। आप नोटिफिकेशन का भी रेफरेंस दे सकते हैं, जीटीए का रेफरेंस, जीटीए से रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो भी आप इस रिप्लाई में लिख सकते हैं। जीएसटी लायबिलिटी कलेक्ट नहीं करेगा, आरसीएम बेसिस पे है ये, और सामने वाला जो सामने वाली पार्टी है वो आरसीएम बेसिस पे इसका जीएसटी पे करेंगे, हमारे ऊपर इसकी कोई लायबिलिटी नहीं है। इसका एक प्रॉपर रिप्लाई बनेगा। आप चाहो तो हमारी पेड प्रोफेशनल सर्विसेज ले सकते हैं GST Notice के रिप्लाई के लिए, ठीक है। अब सावधान हो जाइए, फॉर्म 26AS को हल्के में मत लेना। फॉर्म 26AS के अंदर अगर आपकी टर्नओवर आ रही है, उसमें आपकी कोई रिसीट्स आ रही है, ग्रोस रिसीट्स, और अपनी GST Return में उस रिसीट्स को दिखाया नहीं है, उसको डिक्लेयर नहीं किया है, तो सावधान हो जाओ, आपके पास भी नोटिस आ सकता है। आप ज़रूर दिखाओ, चाहे 9 में दिखा लो, अगले मंथ में दिखा लो, भूल गए हो तो जब ऑडिट हो, जब फाइनल बैलेंस शीट बनाओ तब दिखा लो, लेकिन दिखाओ ज़रूर। और बाद में पकड़ भी आ जाता है आपको कि भाई ये है, तो चाहो तो DRC-03 के थ्रू उसका टैक्स की पेमेंट कर लो, ताकि आप इंटरेस्ट और पेनल्टी से बच जाओ। नहीं तो इंटरेस्ट और पेनल्टी भी आजकल हैवी लग जाता है, जितना टैक्स उतनी पेनल्टी लगा देते। जैसे कि देखो, जितना टैक्स उतनी पेनल्टी लगा दी है। तो दोस्तों ये था एक कमाल का कंटेंट जो मैं आपके सामने लिखा है। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।